गुपालगन जीले में एक 17 साल के लड़के को घर से बुला कर हत्या कर जला दिया गया, पहले उसे चाकु से मारा गया और फीर आग के हवाले कर दिया गया गुपालगन जीले में एक 17 साल के लड़के को घर से बुला कर हत्या कर जला दिया गया, पहले उसे चाकु से मारा गया और फीर आग के हवाले कर दिया गया घटना के बाद एक रोती हुई लड़की यानि लड़के की प्रेमिका का कॉल आया और लड़के की मासे बोली अनू को नहर के पास जला दिया लड़का लड़की अलग अलग जाती के थे यह वर्दात गोपाल गंज के गोपालपूर थाना छेतर के सगवाड़ी गद्दी टोला गाउं की है पूलिस ने घटनास्ता से चाकू सराब की बोतल और माचिस भी ब्रामद किया है पूलिस को राम परविश मदेशिया का बेटा अनूप कुमार का जला सोव मिला है पास में ही खून के निसान भी मिले हैं इससे अंदाज लगाया गया कि पहले उसे चाकू मारा गया अनूप की मा ने बताया कि वह मंगल बार रात खाना खाने बैठा था तबी उसके मबाइल पर फोन कर किसी ने उसे बुलाया वह मबाइ घर पर ही छोड़ कर चला गया अनूप के चाचा संजय ने बताया कि वह बीस दिन पहले अनूप के गाव के तीन युवकों के साथ मार पिट हुए था क्योंकि अनूप युवकों में से एक गोविंद की मौसेरी बहन से बात करता था इसी से नराज गोविंद ने अपने दो स सांथियों के साथ मार पिट की थी इसके बाद अनूप काम करने गुजरात चला गया जब वापस आया तो उसकी हत्या हो गई आपनी तो हम कहां से बोलते हैं तो हम कार्दभी फणुआ ओपर फ्याद फणुआ खाउगे तो आपने भाभू के घाजुआ तो निए अपरावाबू के गाजुआ तो नि आप आप जान के देखिला हो और पोर बोड़े हो दा आधा हम जान के बादला जालेम